Today let's talk about Miro, अब यह Miro है क्या और उसको किसली यूज करा जाता है? Let's explain, तो Miro एक टूले जिसकी help से आप किसी भी project या पिर किसी API का एक flow chart create कर सकते हैं, बट ऐसा करना क्यों है? तो for example आप एक project पे काम कर रहे हैं, अब उस project पे एक नया बंदा या फिर बंदी काम करेगी, जिससे क्या होगा कि उस नई बंदे को उस project का flow अच्छे से समझा जाएगा, और वो easily उस पे काम कर पाएगा, and one more suggestion, अगर आपके पास एक नया project आया, तो पहले आप उसको एक flow chart create कर लें, और उसको client के साथ share करें, अगर उसको कुछ edit करवाना है, तो वो edit करवा सकता है, तो इससे क्या होता है कि जो आपका project का development phase होता है, वो काफी easy to understand रहता है, जिसके कान सभी अच्छे से काम कर पाते हैं, तो ये थी एक छोटी सी video about Miro, अगर वीडियो चलेगी, like जरूँ,